हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं हूं जेवी। आज आपको कुछ ऐसे लोगों के बारे में बताना चाहता हूं जो खुद को ज्यादा ही स्मार्ट समझते हैं मगर होते नहीं हैं। अभी आप सोच रहे होंगे जेवी कौन है वो लोग? मैं हूं ना बताने के लिए वो लोग कौन है। वो है एयरलाइन के passengers.
Customer customer.
कोई और सेक्टर के हो ना हो, aviation के तो है। आपको लग रहा होगा ना ये क्या बकवास कर रहा है जेवी। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड the airline passengers. तो सबसे पहले बात आती है रिपोर्टिंग का, यानी कुछ भी हो जाए आपको उस टाइम के अंदर एयरपोर्ट पहुंचना ही है। जो पहले दो घंटे थे मगर अभी कोविड के वजह से तीन घंटे हो गए, यानी आपको तीन घंटे पहले एयरपोर्ट में रहना ही है। आप और मैं अच्छे बच्चों की तरफ पहुंच भी जाते हैं, मगर थोड़े लोग होते हैं जो 30 मिनट पहले पहुंचते हैं और फिर चेक इन काउंटर पे स्टाफ के साथ लड़ते हैं कि अभी फ्लाइट उड़ी नहीं है ना, मैं भाग के जाके पकड़ लूंगा। कोई इनको चपेड़ मार के बोलो कि वो सिटी बस नहीं है जो तू भाग के जाके पकड़ लेगा। कभी कभी आखिरी 30 मिनट में आके बोलते हैं कि 30 मिनट से लाइन में ही खड़ा हूं या एंट्री गेट पे ज्यादा लोग थे। ताज्जुब की बात यह होती है कि 180 passengers में 179 ऑलरेडी चेक इन करके फ्लाइट के अंदर बैठ भी जाते हैं, मगर जो लेट आता है इसके पास 179 एक्सक्यूजेस होते हैं वो क्यों लेट हुआ। जब तुम खुद लेट आए तो स्टाफ के साथ लड़ते क्यों हो? एयरपोर्ट कोई गली या नुक्कड़ की बस स्टॉप तो नहीं है, भाग लिए और बस पकड़ लिए। उनके अपने रूल्स होते हैं, मगर इन्हें समझाए कौन? अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज डार्क हॉर्स ENTERTAINMENT को सब्सक्राइब कीजिए और घंटा बजाइए ताकि हमारा कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। अगला वाला किस्सा एक्सेस बैगेज का है। ओहो हो, इसके बारे में तो क्या ही बोले। जब कोई भी एयरलाइन का टिकट बुक करते हो आप खुद ही देखे होंगे एक या दो पेज का सिर्फ आइटनरी होता है, जिसमें आपके पीएनआर से लेके आप क्या लेके जा सकते हो और कितना किलो लेके जा सकते हो, ये सब कुछ रहता है। जनरली एक पैसेंजर को सात केजी का हैंड बैगेज और पंद्रह केजी का चेक इन बैगेज अलाउंस होती है। अभी कोविड के वजह से एक लैपटॉप बैग और बीस केजी का एक बैग अलाउ कर रहे हैं एयरलाइन, मगर इनको तो चार बैग और चौदह केजी का हैंड बैगेज भी लेके जाना है। एंड जब एक्सेस पे करने के लिए बोले तो स्टाफ के साथ लड़ना भी है। अगर कभी गलती से कोई स्टाफ एक या दो किलो छोड़ दिया एज ए सर्विस जेस्चर, बस ये पकड़ लेते हैं और हर बार वही रट लगाते हैं कि उस एयरपोर्ट का वो स्टाफ तो छोड़ दिया, तुम क्यों नहीं छोड़ रहे हो। जब आपको क्लियरली बोला गया है कि आपका अलाउंस कितना है, बैग्स को ठूस ठूस के एक्सेस बैगेज लेके जाना ही क्यों है। अगला आता है सिक्योरिटी चेक पे ड्रामे। ओ भाई साहब, ये तो देखने वाली चीज है। सारे passengers फ्लाइट के अंदर बैठ भी जाते हैं और इनके बैग में से छुरी या चाकू निकल जाता है जो हैंड बैग में अलाउ ही नहीं है। अब इनको वापस चेक इन काउंटर जाके बैग फ्लाइट के पास पहुंच गया तो उसको वापस मंगा के इस बेशकीमती चीज को बैगेज के अंदर डालना है। इसमें बाकी passenger, CSF and airline staff सबकी वाट लग जाती, मगर इनको तो बस एक छुरी इंपॉर्टेंट है। अभी ऐसे लोग को क्या ही बोले।
अगला बोर्डिंग गेट। माना कि एयरपोर्ट के boarding gate area shopping mall से कम नहीं होती है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि आखिरी दस मिनट तक शॉपिंग करोगे। फिर जब नाम अनाउंस होगा तो भागे भागे पहुँचते हो, फ़्लाइट पकड़ लिया तो ठीक है, नहीं तो फिर स्टाफ से झगड़ा करते हैं कि उनके बगैर गेट क्लोज कैसे किया। अबे ढक्कन, जब 179 passengers फ़्लाइट में बैठ के सो भी जाते हैं, तुम कहाँ थे? गेट्स तो 15 मिनट पहले बंद हो जाते हैं। वैसे भी फ़्लाइट पकड़ने आया है या फिर शॉपिंग करने आया? फ़्लाइट के अंदर भी इनके नखरे के कोई कमी नहीं होती। अपना हैंड बैगेज घर से लेके एयरक्राफ्ट के अंदर लाने तक कोई तकलीफ़ नहीं हुआ, मगर उसको उठा के ओवरहेड बिन में रखने के लिए क्रू चाहिए। खुद नहीं उठा सकते हो तो लाते ही क्यों हो? मैं ओल्ड एज या प्रेग्नेंट लेडी की बात ही नहीं कर रहा हूँ। ये लेजिट तंदुरुस्त लोग होते हैं, उन्हीं की बात कर रहा हूँ। और बुलाएँगे भी तो चुटकी बजा के बुलाएँगे, जैसे क्रू इनका नौकर है। ये लोग क्रू को छेड़ते हैं, उनसे मिसबिहेव करते हैं, मगर इनको नहीं पता कि ऐसे लोगों को फ़्लाइट उतरते ही पुलिस पकड़ के ले जाती है। फ़्लाइट चढ़ने या उतरने की मुश्किल है। अरे भाई, पर्सनल स्पेस की किसी को कदर ही नहीं होती है। ऐसे में तो I need space, I need space बोलने वाले भी चिपक चिपक के फ़्लाइट के अंदर चढ़ते हैं और उतरते हैं। पहले फिर भी ठीक है, मगर अभी कोविड के टाइम में भी ये नहीं सुधरते हैं। एयरलाइन इनको मास्क देता है, गाउन देता है, सैनिटाइजर देता है, हैंड ग्लव्स देता है, काश इनको कॉमन सेंस भी दे सके। अगला है एरेवल के नखरे। एरेवल में पहुँचते हैं और इनके बैग में लिकर होता है और वो टूट के खुद के और दूसरों के बैग को खराब करते हैं। अभी तो ये फुल गुस्सा में स्टाफ के साथ लड़ने लग जाते हैं, मगर सच तो ये है कि उसके बैग में सिर्फ़ लिकर ही था और उन्होंने पैकिंग प्रॉपरली नहीं किया है, स्टाफ को इन्फॉर्म भी नहीं किया है। अभी वैसे में नहीं टूटेगा तो क्या होगा? ऐसे लड़ते हैं कि जो स्टाफ उनके सामने खड़ा है वो खुद जाके उसके बॉटल तोड़ के आया। कभी कभी पैसेंजर इतने पुराने पुराने बैग चेक इन करते हैं जो जिनकी कंडीशन ऑलरेडी खंडर हो चुकी होती है, मगर इनको वही बैग में 20-20 किलो भर के लेके जाना होता है। जब बैग की कंडीशन इतनी खराब है तो ऑब्वियसली सही सलामत थोड़ी पहुंचेगी वो बैग। अब इनको कौन समझाए, अभी जब तुम ट्रैवल कर रहे हो बैग का कंडीशन भी एक चीज होती है जिसको ध्यान पे रखते हुए आपको बैगेज को लेके जाना होता है। इनको तो सिर्फ़ जो भी बैग दिखा उठा के लेके आना है, जब टूट गया तो एयरलाइन स्टाफ पे चढ़ जाना है। अब इन्हें कौन समझाए, जब तुम ट्रैवल करते हो जैसे आप अच्छे कपड़े पहन के जाते हो वैसे ही अच्छे बैग भी लेके जाओ साथ में, ताकि वो बैग टूटे ना। हमारे देश में एक कोने से दूसरा कोना जाने के लिए कई दिन लग जाते थे, मगर एयरलाइन के वजह से आज के दिन हम एक कोने से दूसरा कोना सिर्फ़ एक दिन में पहुँच सकते हैं। क्या आपको पता है कि एयर ट्रैवल जो है सबसे सेफ़ मोड ऑफ़ ट्रांसपोर्ट है? एक टिकट आपको सिर्फ़ दो या तीन हज़ार में मिल जाती है। एयरलाइन अपने स्टाफ को हमेशा ये बोलता है कि पैसेंजर के साथ रूड मत होना है, उनको हेल्प करो, उनकी तकलीफ़ समझ के उनकी मदद करो। अभी इसी बात का कई लोग गलत फ़ायदा उठाते हैं। बस मैं ये बोल के कंक्लूड करना चाहता हूँ कि अगर आप एक सीट खरीदते हो तो बस उस दिन के लिए, उस जर्नी के लिए, वो एक सीट खरीदे। ऐसे बिहेव मत करो कि तुम पूरा एयरक्राफ्ट खरीद लिए। Treat airline staff with respect you will also be respected मैं हूं आपका होस्ट जेवी। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए एंड घंटी बजाना मत भूलिए, ताकि आप हमारा चैनल का कोई भी वीडियो मिस ना करें। प्लीज इस वीडियो को अपने फैमिली और friends के साथ शेयर करिए, हमें सपोर्ट करिए एंड खूब सारा प्यार दीजिए। आप पैसेंजर हो या एयरलाइन स्टाफ हो, आपके साथ कुछ ऐसे घटना घटी तो कमेंट में हमें बताइए, आपका स्टोरी हमारे साथ शेयर करिए। We will be happy to listen to all of them. Thank you guys. देने को है बहुत कुछ, सच्चा है ये सब कुछ, आत्मा तू खुद पूछ, सुनना पाएगा ये सच। ज्ञान तो मैं देता नहीं, फुकट का मैं पीता नहीं, करता वही जो लगे सही, ऐसा बंदा देखा कहीं।